Hello everyone, आज coordination compound के फोर्थ वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक की जो इस चैप्टर की जान है। अगर आपने आज के टॉपिक को अच्छे तरीके से समझ लिया तो आप इस चैप्टर का पचास परसेंट पार्ट आज ही कंप्लीट कर लेंगे। और अगर आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से और एंड तक पूरा देखते हैं बिना स्किप किए, तो आप आज oxidation number, coordination number और इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालना विद इन अ सेकेंड सीख जाएंगे। ऐसी ट्रिक्स मैं आपके लिए लेकर के आया हूं और इतने एग्जांपल्स आपके लिए लेकर के आया हूं कि आज आप यहीं ये वीडियो देखते देखते ही coordination number, effective atomic number और oxidation number निकालना बहुत आसानी से सीख जाएंगे, बशर्ते आप इस वीडियो को लास्ट तक और बिना स्किप किए हुए देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस अमेजिंग सेशन को। तो चलिए आज हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आप लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप नए हैं, आप पहली बार हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और अगर बेल आइकन को ऑन नहीं किया है तो बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए, लाइक के बटन को भी प्रेस कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि आज हम लोग बात करेंगे coordination compound के फोर्थ वीडियो की। इससे पहले हम लोगों ने जो तीन वीडियो बनाए हैं, part one, part two and part three. Part one में हम लोगों ने coordination compound के इंट्रोडक्शन पार्ट पर डिस्कशन किया है। पार्ट टू में हम लोगों ने लिगेंड और पार्ट थ्री में हम लोगों ने लिगेंड को, लिगेंड हम लोगों ने बहुत डिटेल में पढ़े हैं, तो लिगेंड्स को अगर आपको समझ आया है तो आज के चैप्टर में ये बहुत काम आने वाला है लिगेंड्स। और अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, आप जाइए और उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिए। वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएंगी, प्लेलिस्ट मिल जाएगी coordination compound की, और वहाँ पर जा कर के आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें। आज हम लोग बात करेंगे coordination compound में oxidation number कैसे निकाला जाता है। देखिए, आपको पता ही है कि रेडॉक्स नाम का एक चैप्टर है, रेडॉक्स रिएक्शन। उस चैप्टर में भी हम लोग oxidation number निकालते हैं। रेडॉक्स रिएक्शन नाम का एक चैप्टर है और इस चैप्टर में भी हम लोग क्या करते हैं, oxidation number निकालते हैं। वहाँ के oxidation number में और यहाँ oxidation number नि, निकालने में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ऑलमोस्ट सेम ही है, बट मैं यहाँ पर आपको कुछ यूनिक तरीका बताऊंगा oxidation number निकालने का, ठीक है। तो बहुत से बच्चे ये भी कमेंट कर रहे हैं कि सर वहाँ पर भी हमको oxidation number निकालना सिखा दीजिए, तो मैं वहाँ भी oxidation number आपको सिखा दूंगा। एक स्पेसिफिक वीडियो में उसके लिए बना करके आप लोगों के लिए ये अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा, आप लोग उसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो आज फिलहाल हम लोग coordination compound में oxidation number कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो देखेंगे। सबसे पहले फार्मूले पे बात करते हैं। oxidation number का जो फार्मूला है, it is oxidation number is equals to coordinate charge on coordination sphere minus charge on ligand, ठीक है। अब ये इतना भारी भरकम से याद करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपको बताया था कि जैसे मैंने मेरे पास एक कंपाउंड है K four F E C N का होल सिक्स, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था ये जो बड़े से ब्रैकेट के अंदर चीज़ लिखी है यही कहलाता है, ये क्या है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर है। तो इस स्फीयर के ऊपर जितना चार्ज होगा उस चार्ज को आप पहले ब्रैकेट में लिखेंगे और जितने लिगेंट होंगे और एक लिगेंट पर जो चार्ज होगा उससे मल्टीप्लाई करा के यहाँ लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, oxidation number निकालना है। ओके, आप दो ब्रैकेट बनाइए, दो ब्रैकेट बनाया और माइनस का साइन लगा दीजिए। इसमें आप लिखेंगे कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर कितना चार्ज है और यहाँ पर आप लिखेंगे लिगेंट के ऊपर कितना चार्ज है। जितना भी चार्ज लिगेंट के ऊपर होगा और जितने भी लिगेंट होंगे उससे आप मल्टीप्लाई करा देंगे। समझ आया? चलिए ज़्यादा समझ आएगा एग्जाम्पल से। तो चलिए अब पहला एग्जाम्पल देखते हैं। पहला एग्जाम्पल हमारे सामने है K four F E C N six. K four F E C N six अगर हम इसको ब्रेक करेंगे तो मैं आपको पता है जब इसको हम ब्रेक कराएंगे, वाटर में डालेंगे तो एक के फोर प्लस फोर में ब्रेक होगा, क्योंकि एक पोटेशियम पर प्लस वन चार्ज होता है तो फोर पोटेशियम पर प्लस फोर चार्ज होगा। और सीधी सी बात है जितना चार्ज इधर होगा उतना ही चार्ज कोऑर्डिनेशन स्फीयर पर अपोजिट चार्ज होगा। अगर इधर प्लस है तो इधर माइनस फोर चार्ज होगा। अब आप oxidation number निकालना है अगर आपको, तो आप क्या करिए, दो ब्रैकेट बनाइए और माइनस का साइन लगा दीजिए। पहले ब्रैकेट में आप रखेंगे इस कोऑर्डिनेशन स्फीयर का चार्ज, तो ये हो जाएगा माइनस फोर। अब दूसरे ब्रैकेट में आप रखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे लिगेंड्स कितने, सिक्स लिगेंड है, multiplied by charge of ligand, ठीक है। तो यहाँ पर इसका चार्ज जो होता है ये माइनस वन चार्ज होता है, ठीक है, माइनस वन चार्ज होता है, तो इसलिए यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। आप जब आप कैलकुलेट करेंगे तो इधर हो जाएगा माइनस फोर और इधर हो जाएगा माइनस सिक्स इंटू माइनस, ये हो जाएगा प्लस सिक्स, और जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस का टू, ठीक है। आप इधर रीचेक कर सकते हैं, ठीक है। Minus four into minus six into minus one, तो ये कैलकुलेट करेंगे तो ओवरऑल कितना आ जाएगा, प्लस का टू आ जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे चलते हैं, अपना सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। सेकंड एग्जाम्पल देखिए, सेकंड एग्जांपल में क्या है, C U N H three का whole four S O four, ठीक है, ये एग्जांपल है। अब इसको जब आप वाटर में डालोगे, वाटर में डालने के बाद जब ये ब्रेक होता है तो ये ब्रेक होता है इस तरीके से, इसके ऊपर आता है प्लस टू चार्ज और यहाँ पर आता है माइनस टू चार्ज। जैसा कि आपको पता ही है कि एस ओ फोर के ऊपर कैसा चार्ज होता है, माइनस का टू चार्ज होता है। तो जितना इधर चार्ज होगा कोऑर्डिनेशन स्फीयर पर इसका अपोजिट उतना ही चार्ज होगा। अगर इधर माइनस टू है तो उस पर प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, दो ब्रैकेट बनाइए सर, दो ब्रैकेट बना लिए, देखिए, ठीक है, दो ब्रैकेट बना लिए। अब पहले ब्रैकेट पर इस पर चार्ज कितना है, प्लस टू चार्ज है, तो प्लस टू चार्ज मैंने इधर लिख दिया। अब माइनस का साइन लगा है दूसरे ब्रैकेट में, नंबर ऑफ लिगेंड्स फोर है सर, ठीक है, नंबर ऑफ लिगेंड फोर लिख दिया। उसके बाद इनटू उसके ऊपर चार्ज। अब एन एच थ्री जो होता है ये एक न्यूट्रल कंपाउंड है, ठीक है, ये एक न्यूट्रल है, तो यहाँ पर जो होगा वो जीरो चार्ज आ जाएगा, कोई चार्ज नहीं है इसके ऊपर, तो ये हो जाएगा plus two minus zero is equals to plus two, ठीक है, समझ आ गया। आगे बढ़े, अगर आपको कहीं कंफ्यूजन हो रहा है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप कहीं पर भी कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और आपसे वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है तो वो क्वेश्चन आप हम तक कैसे पहुंचाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो वहाँ पर एक टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, ठीक है, वो मेरा चैनल है टेलीग्राम का, आप जाइए उसको ज्वाइन करिए, उस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करिए। और ज्वाइन करने के बाद अगर आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम आती है तो आप वहाँ पर अपना क्वेश्चन पुट कर सकते हैं, ठीक है, आप अपना वहाँ पर क्वेश्चन डाल दीजिए, आपको बहुत जल्द आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो खैर चलते हैं इधर। अब यहाँ पर भी इसको क्या करिए, वाटर में ब्रेक कराइए, वाटर में ब्रेक कराया, बताइए एक सी एल के ऊपर कितना चार्ज, माइनस वन, ठीक है, तो तीन C L is equals to minus three charge हो जाएगा। अब जितना इधर माइनस चार्ज होगा उतना ही कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर प्लस का चार्ज होगा, तो इधर हो जाएगा प्लस थ्री, ठीक है। दो ब्रैकेट बनाइए, दो ब्रैकेट बना लिए हमने, माइनस का साइन भी लगा दिया, इधर हमने प्लस थ्री भी लिख दिया क्योंकि इधर कितना चार्ज हो जाएगा प्लस थ्री, और माइनस का साइन लगाया। आप बताइए नंबर ऑफ लिगेंड्स कितने हैं, नंबर ऑफ लिगेंड्स है सर सिक्स, ठीक है, और एक लिगेंड के ऊपर चार्ज कितना होगा जीरो, क्योंकि एक क्या है न्यूट्रल लिगेंड है, तो अब यहाँ पर भी कितना आ जाएगा प्लस का थ्री, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे बढ़ के बात करेंगे तो example number four, example number four देखिए यहाँ पर K three C R C two O four का होल थ्राइस ये हो जाएगा, ठीक है। अब जब आप इसको वाटर में डालेंगे, ब्रेक करेंगे, तो ये K plus three C R C two O four का होल थ्राइस माइनस थ्री में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। अब कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर कितना चार्ज, माइनस थ्री, तो दो ब्रैकेट माइनस चार्ज और यहाँ पर माइनस थ्री चार्ज हमने लगा दिया, ठीक है। और अब क्या हो जाएगा यहाँ पर, अब ये हो जाएगा, ये कितने लिगेंड हैं, तीन लिगेंड हैं, ठीक है। और एक के ऊपर चार्ज होता है बेटा minus two, C two O four के ऊपर जो चार्ज होता है वो माइनस टू चार्ज होता है, तो यहाँ पर माइनस टू लिख देंगे, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री और माइनस का ब्रैकेट में माइनस सिक्स। तो आप बताइए इधर हो जाएगा माइनस थ्री, ये हो जाएगा minus minus plus, plus six is equals to plus three. Got it? Okay. Next हम लोग चलते हैं example number five. Example number five क्या दिया हुआ है, F E E D T A minus one. आप इसको जब आप ब्रेक करोगे तो अब यहाँ पर ब्रेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही दिया हुआ है माइनस वन चार्ज, ठीक है। तो आप क्या करिए, सीधे सीधे दो ब्रैकेट बनाइए, दो ब्रैकेट बनाइए, और अब आप यहाँ पर क्या करिए, जो चार्ज है वो माइनस वन चार्ज आपने लिख दिया, ठीक है। नंबर ऑफ लिगेंड है वन। और यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि यहाँ पर जो ये ई डी टी ए है ये टेट्राडेंटेट की तरह काम करेगा। टेट्राडेंटेट यानी माइनस फोर चार्ज इसके ऊपर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस फोर चार्ज आ जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस वन माइनस ब्रैकेट में माइनस का फोर, तो इक्वल करेंगे तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर minus one plus four is equals to plus three, ठीक है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। पांच एग्जाम्पल अभी तक हमने कर लिए हैं। बहुत आ, अच्छे एग्जाम्पल मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके Boards में भी और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी। तो बहुत अच्छे से इनको देख लीजिए, कहीं पर नोट करते चलिए ये सारे एग्जाम्पल्स, और या आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। दूसरा K two N I C N का होल फोर, और जब इसको आप वाटर में ब्रेक करेंगे तो पोटेशियम के ऊपर प्लस टू चार्ज आएगा, यहाँ पर के थ्री होगा, के टू होगा, इधर गलत लिखा हुआ है, K two N I C N का होल फोर और N I C N minus two charge हो जाएगा इसके ऊपर, ठीक है। यहाँ पर प्लस टू चार्ज होगा तो इधर कितना आ जाएगा माइनस टू चार्ज, ठीक है। एक ब्रैकेट लगाया, दो ब्रैकेट लगाए, इधर माइनस साइन और इधर यहाँ पर माइनस टू चार्ज, क्योंकि माइनस चार्ज यहाँ पर दिया हुआ है। नंबर ऑफ लिगेंड है सर फोर, एक के ऊपर चार्ज होता है माइनस वन, सी एन के ऊपर माइनस वन चार्ज होता है, ठीक है। तो इधर हो जाएगा माइनस टू, ऐड और मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा कितना प्लस फोर, इक्वल्स टू आ जाएगा प्लस का टू। कितना इजी है, बहुत इजी है सर, ठीक है, बहुत इजी है। आप बस ट्राई करो एक बार घर पर अच्छे से इन्हीं एग्जाम्पल्स का एक बार और ट्राई करेंगे, आपको बहुत अच्छे से इसकी चीज़ें समझ आ जाएंगी। इससे इजी वे में आपको coordination number निकालना नहीं सिखाया जा सकता।
ठीक है, एग्जाम्पल नंबर सेवन देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर सेवन क्या है? एग्जाम्पल नंबर सेवन में आप देखिए दो टाइप के लिगेंड्स आ गए। अब क्वेश्चन तो किसी भी तरीके से आ सकता है, तो मैंने हर टाइप के आपके लिए क्वेश्चंस को यहाँ पर रखा हुआ है जिससे कि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, अब जैसे मैंने लिखा P T N I N S three का whole twice C L four, ये एक न्यूट्रल लिगेंड है, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। ठीक है, तो जब आप दो ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है, एक ब्रैकेट थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि दो लिगेंड्स हैं। अब यहाँ पर तो कोई चार्ज है नहीं तो जीरो लिख दीजिए सर। माइनस लगाया, माइनस के बाद आप नंबर ऑफ लिगेंड्स देखिए, पहले पहले वाले में फिर से ब्रैकेट बना दीजिए, दो लिगेंड्स हैं और एक के ऊपर चार्ज होता है सर जीरो। ठीक है, अब यहाँ पर प्लस, जितने भी लिगेंड है सबको जोड़ देंगे, ठीक है, प्लस हो जाएगा। ब्रैकेट लगाएंगे, चार लिगेंड है दूसरे में और एक के ऊपर चार्ज होता है सर माइनस वन। ठीक है, ओके, ये माइनस वन चार्ज हो गया। अब देखो यहाँ पर ये हो जाएगा माइनस वन जीरो, तो minus one sorry zero plus minus four is equals to कितना आ जाएगा माइनस फोर, और यहाँ पर minus is equals to plus four. ठीक है, कितना आ जाएगा प्लस फोर। ये यहाँ पर इसका पूरा सोल्यूशन दिया हुआ है। ठीक है, आप देख सकते हैं। वीडियो बड़ा ना हो इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी देख रहा हूँ, कर रहा हूँ। आप लोग I hope समझ पा रहे होंगे। कहीं पर भी कोई डाउट हो तो आप प्लीज़ बता दीजिएगा, और अगर वीडियो की स्पीड ज़्यादा है तो आप भी वो भी कमेंट में बताइए, तो मैं नेक्स्ट टाइम से थोड़ा सा और स्लो पढ़ाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो ये F E C two O four का whole thrice minus three charge हो जाएगा। ठीक है, अब इस पर भी क्या करना है, इसमें भी बहुत अच्छी सी चीज़ ये है कि इसके ऊपर चार्ज दिया है, हमें कुछ निकालना नहीं है नहीं। ठीक है, तो हम इसके ऊपर चार्ज जो दिया है वो यहाँ पर लिख देते हैं चुपचाप। ये कितना दिया है थ्री, ठीक है, थ्री मैंने लिख दिया, इंटू इसके ऊपर एक के ऊपर चार्ज कितना होता है सर माइनस टू, ओके, तो यहाँ पर हो जाएगा कितना माइनस टू चार्ज, तो ये हो जाएगा minus two into three is equals to minus six. ठीक है, ये हो जाएगा माइनस थ्री, ये माइनस अंदर भी माइनस सिक्स हो जाएगा, और ये हो जाएगा minus three plus six is equals to plus का थ्री। ठीक है, प्लस थ्री चार्ज इधर भी आ गया। कैसे निकल रहा है, कितना इजी मेथड है, आप लोग देख रहे हैं। को अब हम चलते हैं नाइन नंबर पे, एग्जाम्पल नंबर नाइन। ठीक है, ये भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। अब यहाँ पर देखिए ये कितने दिए हुए हैं, सी एल, एक सी एल पे चार्ज कितना होता है, एक क्लोरीन पे चार्ज होता है माइनस वन, तो तीन क्लोरीन पे माइनस थ्री चार्ज, तो जितना चार्ज इधर है उतना ही चार्ज इतना इधर होगा प्लस का। ठीक है, साइन अपोजिट होंगे, चार्ज सेम रहेगा। ठीक है, तो आप बताइए, आप ब्रैकेट लगाइए, और दो लिगेंड इसमें भी दिए हैं तो इसलिए थोड़ा सा बड़ा ब्रैकेट दूसरा भी बनाया जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर चार्ज कितना हो जाएगा प्लस का थ्री, ठीक, और यहाँ हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा number of ligands three into zero plus bracket लगाइए, नंबर ऑफ लिगेंड्स थ्री और अगेन जीरो। वाटर भी न्यूट्रल कंपाउंड होता है, वाटर के ऊपर भी चार्ज जो होता है वो जीरो है। ठीक है, तो ये जीरो हो जाएगा। तो आप देख लीजिए इधर तो पूरा पोर्शन जीरो ही हो जाएगा, तो इधर हो जाएगा प्लस का थ्री।
समझ में आ रहा है? चलिए कुछ एग्जाम्पल और करते हैं। एग्जाम्पल नंबर टेन, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर टेन। चलिए एग्जाम्पल नंबर टेन देखते हैं। Cl के ऊपर चार्ज माइनस थ्री, क्योंकि तीन Cl हैं, ठीक है। यहाँ कितना चार्ज, प्लस थ्री, ओके। अब क्या करिए, क्या करेंगे बताइए, ब्रैकेट लगाएंगे दो, माइनस का साइन लगाएंगे, यहाँ पर कितना चार्ज, प्लस का थ्री, और यहाँ पर क्या करेंगे हम, three number of ligands three हैं, और जो E N होता है इथाइलिन डाइअमीन, ये भी एक न्यूट्रल है, तो यहाँ पर चार्ज कितना हो जाएगा, जीरो, तो इसका एग्जाम आंसर भी कितना आ जाएगा, थ्री, प्लस का थ्री, तो ये आंसर आ जाएगा, आ गया, ठीक है। दस एग्जाम्पल अभी तक हम लोग कर चुके हैं, बहुत अमेजिंग एग्जाम्पल हैं ये, बहुत अच्छे एग्जाम्पल हैं जो NEET और आपके Boards लेवल पे भी पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर इलेवन, दो एग्जाम्पल और करेंगे। ये एग्जाम्पल बहुत पूछा जाता है, <clears throat> ये जो एग्जाम्पल है ये बहुत पूछा जाता है, ये एक न्यूट्रल कंपाउंड है, ठीक है, न्यूट्रल लिगेंड्स में गिना जाता है, ये न्यूट्रल लिगेंड्स का एग्जाम्पल है ये, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर देखेंगे तो इसके ऊपर चार्ज क्या आ जाएगा, जीरो चार्ज हो जाएगा। तो दो ब्रैकेट जब बनाएंगे हम लोग तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो चार्ज लगा दीजिए सर, यहाँ माइनस और नंबर ऑफ लिगेंड्स कितने हैं, four, number of ligands four, और सी ओ जो है इसके ऊपर भी चार्ज कुछ नहीं होता, जीरो चार्ज होता है, तो यहाँ पर जीरो कर देंगे तो ओवरऑल क्या आ जाएगा, जीरो, यहाँ पर oxidation number जीरो, ठीक है। Now last example, मैं अगेन आपसे बता रहा हूँ कि अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर के उसको ज्वाइन करिए, और अगर कोई क्वेश्चन है तो आप वहाँ पर उसको पुट कर दीजिए, ठीक है। Next is example is P T D M G का whole twice minus two charge है इसके ऊपर। तो आप क्या करेंगे, दो ब्रैकेट लगाएंगे, माइनस चार्ज लगाएंगे और यहाँ पर दो ब्रैकेट, ठीक है, एक इसके यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू चार्ज, ठीक, माइनस और इधर हो जाएगा टू। अच्छा, डी एम जी के ऊपर जो चार्ज होता है वो माइनस टू चार्ज होता है, ठीक है, क्योंकि ये बाइडेंटेट भी है और दो अपने डोनर साइड्स डोनेट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस टू चार्ज हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस टू माइनस ब्रैकेट के अंदर माइनस का फोर, तो ये हो जाएगा माइनस टू और इधर हो जाएगा प्लस का four is equals to plus का टू, ठीक है, ये समझ में आया। अब हम लोग देखेंगे coordination number कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है, वो तो इससे भी इजी है। अब आप बताइए, क्या आप इन coordination number निकालने से पहले हम लोग oxidation number क्या सीख चुके हैं कंप्लीटली? oxidation number निकालना पूरी तरीके से सीख गए हैं।
अगर oxidation number सीख गए हैं तो अभी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए कि यस oxidation number is हमको आ गया है, oxidation number निकालना सीख गए हैं। Within a minutes, within a seconds, minutes भी नहीं लगेगा, विद इन अ सेकेंड आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे, ठीक है। जितनी प्रैक्टिस करेंगे, ये छोटे छोटे क्वेश्चंस ही आपके एग्जाम में टाइम टेकन होते हैं। अगर आप इन क्वेश्चंस को जल्दी कर ले जाएंगे तो आपको आगे के टॉपिक्स, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बैठे हैं तो आपको वहाँ पर टाइम कम मिलता है, ऐसा होता है, ठीक है ना, कि टाइम कम रह गया, टाइम और होता तो हम और क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लेते। बट आपको क्या है कि आप ऐसे क्वेश्चंस को थोड़ा सा जल्दी करिए, ठीक है, इन्हीं ट्रिक्स से आप जल्दी करिए इन क्वेश्चंस को, और फिर बचे टाइम में आप जो फिजिक्स के क्वेश्चंस रह गए हैं या जो केमिस्ट्री के ऐसे क्वेश्चंस हैं जो थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, उनमें आप टाइम दीजिए, ठीक है। तो हो सकता है वो क्वेश्चन ही आपसे अटेम्प्ट हो जाएं। तो अब चलिए आगे चलते हैं, coordination number निकालना सीखते हैं, ठीक है। oxidation number और coordination number इसलिए भी सीख रहे हैं क्योंकि अभी जब हम लोग EAN नंबर सीखेंगे, ठीक है, EAN नंबर, तो EAN नंबर में आपको oxidation number और coordination number दोनों की जरूरत पड़ेगी, तभी आप आप EAN नंबर निकाल पाएंगे, ठीक है। और जब आप oxidation number, जब आप I U P A C naming कर रहे होंगे तो वहां पर भी आपको oxidation number निकालने की जरूरत पड़ेगी। अगर आप oxidation number नहीं लिख पाएंगे वहां पर तो आपका पूरा का पूरा नेम गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए oxidation number बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसकी जरूर प्रैक्टिस करिएगा। अब हम लोग बात करेंगे coordination number की। coordination number होता क्या है? पहला क्वेश्चन तो यही आता है, what is coordination number. अब आपको पता है कि जो सेंट्रल मेटल एटम होता है उसको कितने, उसके सराउंडिंग में कितने एलिमेंट हैं, उसके सराउंड में कितने एटम हैं, वही है उसका coordination number, वही है क्या उसका coordination number. देखिए इसका मैंने एक फार्मूला बनाया जो आपको शायद कहीं नहीं मिलेगा। फार्मूला है नंबर ऑफ लिगेंड्स, कितने लिगेंड हैं और उनकी डेंटिसिटी कितनी है, यानी वो कितने अपने लोन पेयर को डोनेट कर सकते हैं। मल्टीप्लाई करा दीजिए, नंबर ऑफ लिगेंड्स आ जाएंगे सर। ओके, चलिए देखते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। अच्छा, इससे पहले मैंने कुछ यहाँ पर कुछ लिस्ट लगाई हुई है जिसमें मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट और ट्राइडेंटेट, मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट और पॉलीडेंटेट की लिस्ट है, ठीक है। ये भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्योंकि ये लिस्ट आपको और कहीं पर नहीं मिलेगी, ठीक है। तो लिगेंड्स ये सब मोनोडेंटेट हैं। अभी मैं बताऊंगा मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट इनका यूज क्या है, अभी आप जल्दी से देख लीजिए। जैसे फ्लोरीन है, ब्रोमीन है, वाटर है, O H है, हाइड्रोक्साइड, और ये सी एन है, साइनाइड है, क्लोरीन है, आयोडीन है, अमोनिया है, कार्बन मोनोऑक्साइड है और एस सी एन है, थायोसाइनेट, साइनाइड आयन, ठीक है। तो ये जो है ये सब किस में आते हैं, मोनो डेंटेट लिगेंड में आते हैं, मोनोडेंटेट लिगेंड, ठीक है, कि एक लोन पेयर डोनेट करते हैं, ठीक। तो ये मोनोडेंटेट के अंदर आते हैं।
अब ये जितने भी मोनोडेंटेट हैं, जब आप नंबर ऑफ लिगेंड लिखेंगे इनटू डेंटिसिटी, तो डेंटिसिटी इनकी क्या हो जाएगी, वन, ठीक है, इनकी डेंटिसिटी क्या हो जाएगी, वन, ठीक है। इसलिए हम आपको ये चीज समझा रहे हैं, तो इसका आप जरूर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आगे चलते हैं, दूसरी बात करते हैं बाइडेंटेट की। बाइडेंटेट भी जो सबसे ज्यादा अगर कोई यूज होता है तो वो मोनोडेंटेट और बाइडेंटेट है, मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट। और अगर पॉली में कोई सबसे ज्यादा यूज होता है तो वो हेक्साडेंटेट है, ई डी टी ए, ठीक है, ई डी टी ए ये सबसे ज्यादा यूज होता है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम लोग एग्जाम्पल्स भी इनके ऊपर करेंगे ढेर सारे, तो अब अगर हम देखें बाइडेंटेट में तो पहला आता है ई एन, दूसरा आता है ओ एक्स ऑक्सलेटो, ठीक है, तीसरा आता है डी एम जी, ठीक। तो ये तीन आते हैं, तो ये इनकी डेंसिटी क्या होती है, टू, ठीक है, ओके। ना पॉली में, पॉली में अगर हम लोग देखें तो ट्राइडेंटेट में आता है आपका डाइइन, टेट्राडेंटेट में आता है ट्राइइन, और हेक्साडेंटेट में जो आता है, यहाँ पर पेंटाडेंटेट नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ, मैंने एग्जांपल जब कराया तो मैंने बताया है वहाँ पर पेंटाडेंटेट का भी एग्जांपल, जो आपका इथाइलिन डाइएमीन, ये यहाँ पर जो टेट्रा एसिटेटो है, अगर हम इसको ट्राई एसिटेटो कर दें, यानी एक एसिटेट आयन को हटा दें उसकी जगह एच लगा दें, तो वो पेंटा एसिटेटो कहलाएगा, ठीक है। और हेक्सा एसिटेटो में क्या करते हैं हम, सभी जगह जो चार हाइड्रोजन होते हैं उनको रिप्लेस करते हैं C H three C O minus, यानी एसिटेट आयन से, ठीक है। तो ये आपका टेट्रा एसिटेटो कहलाता है, ये ई डी टी ए है, ठीक है। ये क्या है, E D T A. E D T A is example of hexadentate, ठीक है। तो आप चलते हैं आगे, अब देखते हैं हम लोग एग्जाम्पल्स। अब देखिए इसमें मैंने एक साथ कई सारे एग्जाम्पल्स आपके सामने रखे हैं, जैसे कि पहला एग्जाम्पल है, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। वही फार्मूला लगाइए, नंबर ऑफ लिगेंड्स कितने हैं, नंबर ऑफ लिगेंड्स से पहले वाले में कितने, फोर, ठीक है। अब ये क्या है, कैसा डेंटेट है, मोनोडेंटेट है, बाइडेंटेट है, ट्राइडेंटेट है, टेट्राडेंटेट है, पेंटाडेंटेट है या हेक्साडेंटेट है। सर ये मोनोडेंटेट है, मैंने लिस्ट अभी दी, दी थी आपको, उसमें अमोनिया लिखा था, तो ये क्या हो जाएगा, four into one is equals to four. इतना ईजी है, इतना ही ईजी है oxidation number निकालना। oxidation number निकालना तो इतना ईजी है ही, साथ में coordination number निकालना भी इतना ईजी है, ठीक है। नेक्स्ट, सिर्फ आप लिगेंड्स को देखिए बस, नंबर ऑफ लिगेंड्स कितने हैं, सिक्स। एक लिगेंड के ऊपर ये कैसा लिगेंड है, मोनोडेंटेट है, बाइडेंटेट है, ट्राइडेंटेट है, मोनोडेंटेट है। तो अगर मोनोडेंटेट है तो चार्ज कैसा हो जाएगा, वन, चार्ज वन हो जाएगा। तो यहाँ पर नंबर ऑफ coordination number यहाँ पर कितना हो जाएगा, वन, ठीक है। coordination number कितना हो जाएगा, वन। अब अगर यहाँ पर देखें तो नंबर ऑफ लिगेंड्स बताओ, तीन, नंबर ऑफ लिगेंड्स कितने हैं, थ्री, ठीक है। और ये किस टाइप का डेंटेट है, मोनोडेंटेट है, बाइडेंटेट है या ट्राइडेंटेट है, कैसा डेंटेट है, बाइडेंटेट है ये। तो यहाँ पर नंबर ऑफ जो coordination number हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, सिक्स, ठीक है।
D M G, D M G example बताइए किसका है, डी एम जी किसका एग्जाम्पल है, बाइडेंटेट का। तो डी एम जी बाइडेंटेट का एग्जाम्पल है, it means जो उसकी डेंटिसिटी है वो कितनी है, टू है। तो अब है कितनी है, टू। डी एम जी कितना दिया हुआ है, टू है, तो two into two is equals to four. Okay ठीक है। अब हम लोग चलते हैं next, E D T A. E D T A एक हेक्सा का एग्जाम्पल है और दिए हैं कितने, वन, तो हो जाएगा one into six. Hexadentate है इसलिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स से, तो ये कितना हो जाएगा, one into six is equals to six. ठीक है, तो ये निकालने का तरीका है आपका coordination number. ठीक है, coordination number कैसे निकालते हैं, इस तरीके से coordination number को हम लोग कैलकुलेट करते हैं। चल इसके एग्जांपल्स भी देख लीजिए, आगे दिए हुए हैं, मैच कर लीजिए। पहले वाले का फोर आएगा क्योंकि यहाँ पर four number of ligands four हैं और एक के ऊपर चार जो डेंसिटी होती है मोनोडेंटेट, इसलिए वन से मल्टीप्लाई करा देंगे। ठीक है, ये होता है मोनोडेंटेट और सिक्स दिए हैं तो six into one is equals to six हो जाएगा। यहाँ पर अगर बात करें तो नंबर ऑफ लिगेंड्स हैं थ्री और आ, ये बाईडेंटेट है तो three into two is equals to six हो जाएगा। और डी एम जी की बात करें तो ये बाईडेंटेट है और नंबर ऑफ लिगेंड्स हैं टू, तो two into two is equals to four. E D T A की अगर बात करूँ तो ई डी टी ए एक हेक्साडेंटेट है और दिए हुए लिगेंड्स हैं वन, तो one into six is equals to six हो जाएगा। अब हम लोग आगे चलते हैं effective atomic number. What is effective atomic number? ठीक है, इसको ई ए एन नंबर से भी आ, आता है कि calculate the E A N number. ठीक है, अगर क्वेश्चन में मान लीजिए आपसे oxidation number नहीं कैलकुलेट करा पा रहे हैं, coordination number नहीं कैलकुलेट करा पा रहे हैं, ठीक है, तो वो ई ए एन नंबर करा, कैलकुलेट कराएंगे, जिससे कि वो तीनों चीजें आपसे कैलकुलेट करा लेंगे, oxidation number भी, coordination number भी और ई ए एन नंबर भी। जब आपको oxidation number, coordination number पता होगा तभी आप ई ए एन नंबर निकाल पाएंगे। ठीक है, तो आइए एग्जाम्पल्स के साथ समझते हैं। सबसे पहले फार्मूला देख लेते हैं, इसका फार्मूला क्या दिया हुआ है। देखिए, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर का फार्मूला होता है जेड, जेड यानी एटॉमिक नंबर, जो भी है उसका एटॉमिक नंबर, माइनस करेंगे हम लोग oxidation number, उसका जो भी oxidation number होगा, कोई आपको एक कंपाउंड दिया जाएगा, उस कंपाउंड में एक सेंट्रल मेटल एटम होगा, उस सेंट्रल मेटल एटम का यहाँ पर एटॉमिक नंबर लिखेंगे, उसी की oxidation number यहाँ लिखेंगे और उसी का आप coordination number निकाल करके टू से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, ये इसका फार्मूला है। फार्मूला क्या है, Z minus oxidation number plus two into C N number. ठीक है, ये फार्मूला है। सी एन क्या है, coordination number है, और ओ एस क्या है, oxidation number है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल, ठीक है, मैंने यहाँ पर आ, ये कुछ चीज़ें दी हुई हैं आपको, जैसे इसका ऑक्सीडेशन एटॉमिक नंबर कितना है, oxidation number और coordination number, ठीक है। अब ये ऐसा हो सकता है कि आपको कुछ चीज़ें गिवन भी हों या नहीं भी गिवन हो सकती हैं, ठीक है। तो इसमें आप कुछ कह नहीं सकते, ठीक। तो आप कुछ करना नहीं है, आपको एफ ई सी एन का होल सिक्स माइनस थ्री दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर oxidation number आपको निकालना भी है तो आप बहुत इजीली निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे यहाँ पर oxidation number, ये हो जाएगा माइनस थ्री, माइनस थ्री हो जाएगा सिक्स इंटू माइनस वन, ठीक है, तो प्लस थ्री चार्ज आ जाएगा, आप निकाल सकते हैं। ये अगर हम इसका oxidation number हमको निकालना भी हो तो कितना आ जाएगा, प्लस थ्री आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, यहाँ पर चार्ज कितना है माइनस थ्री, तो दो ब्रैकेट बनाएंगे, सबसे पहले दो ब्रैकेट बना लिए हमने, माइनस चार्ज लगा दिया बीच में, यहाँ हो जाएगा माइनस थ्री, यहाँ पर सिक्स दिए हुए हैं, इंटू माइनस वन से मल्टीप्लाई कराएंगे तो हो जाएगा माइनस थ्री और plus six, minus one into plus six is equals to minus six, और बाहर भी माइनस है तो is equals to plus six, ये हो जाएगा कितना, प्लस का थ्री चार्ज, ठीक है। oxidation number कितना आ जाएगा, six into monodentate equals to six, ठीक है, ये कितना आ गया, सिक्स आ गया, ठीक है। और जो एटॉमिक नंबर होता है एफ ई का वो ट्वेंटी सिक्स होता है। अब फार्मूले पे वैल्यू पुट कर दीजिए, Z is equals to twenty six minus oxidation number plus three plus two into oxidation number six, calculate करेंगे कितना आ जाएगा, थर्टी फाइव, ठीक है। बहुत इजी है अगर आपको पीछे कॉन्सेप्ट समझ आ गए हैं, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं एग्जाम्पल नंबर टू पर, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर टू क्या है, F E O C O का होल फोर होल फाइव, ठीक है। यहाँ पर Z है ट्वेंटी सिक्स, oxidation number है जीरो और coordination number कितना है फाइव, ठीक है। तो Z यहाँ पर कितना है ट्वेंटी सिक्स, वैल्यू रख दीजिए, oxidation number जीरो है माइनस जीरो कर दीजिए, और coordination number two into five है तो ये हो जाएगा twenty six plus ten is equals to thirty six, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर थ्री, देखिए ये एक अच्छा एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल नंबर थ्री देखिए, सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप क्या करिए, फार्मूला नोट करिए, फार्मूला लिखिए, ठीक है, फार्मूला लिखिए। फार्मूला क्या होता है, Z minus O S plus two into C N, ठीक है। फार्मूला लिख दिया हमने। Z कितना है, कितना दिया हुआ है, सी यू, ये हो जाएगा twenty nine minus oxidation number कितना हो जाएगा इसका प्लस टू, ठीक है, ये हो जाएगा प्लस टू, ब्रैकेट में रख देंगे इसको, और प्लस, अब यहाँ बताइए नंबर ऑफ लिगेंड है फोर, ये है मोनोडेंटेट, तो हो जाएगा कितना प्लस का फोर, तो टू इंटू फोर। अब यहाँ पर देखिए twenty nine minus two plus eight, ठीक है, तो अब यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। चलें आगे, नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर फोर, ठीक है।
Example number four. Example number four क्या दिया हुआ है, C U N H three का whole six plus three minus, इसका कोई मतलब नहीं होता यहाँ पर, अगर इसको डिवाइड भी कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है हमको, ठीक है। आप सिर्फ फार्मूले पे वैल्यू पुट करिए और आंसर निकालिए। देखिए जेड दिया हुआ है, जेड होता है इसका ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना, ट्वेंटी सेवन, ये सी ओ है, कोबाल्ट है, ठीक है, सी ओ, ठीक है। और यहाँ पर oxidation number हो जाएगा प्लस थ्री और सी एन हो जाएगा आपका प्लस सिक्स, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन आप जब वैल्यू रखेंगे तो हो जाएगा Z twenty seven minus oxidation number हो जाएगा थ्री और plus two into coordination number is equals to six, ठीक है। तो twenty seven minus three plus का ट्वेल्व, इसको हम लोग ऐड करेंगे और यहाँ से मल्टी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आ जाएगा थर्टी सिक्स। समझ में आ गया। लास्ट एग्जांपल इसका करते हैं और इसके बाद एक आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएंगे आपको स्टेबिलिटी का, ठीक है। देखिए ये हो जाएगा P T C L six का माइनस टू चार्ज है, ठीक है। प्लेटिनम का जो चार्ज होता है, प्लेटिनम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो सेवेंटी एट होता है, तो सेवेंटी एट जेड हो गया माइनस oxidation number इसका होता है प्लस फोर, जब आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ आ जाएगा फोर प्लस टू इंटू इसका जो coordination number होता है वो होगा सिक्स, तो ये हो जाएगा seventy eight plus eight is equals to eighty six, ठीक है। ये एटी सिक्स इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हम लोग एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं, काम की बात। जो हमारे यहाँ पर काम की बात है, यहाँ पर जब आपको क्वेश्चन फंसाया जाएगा वो देखो कि कौन स्टेबल, आपको दो कंपाउंड दे दिए जाएंगे, दोनों में आप ई एन नंबर निकाल लेंगे, ए है एक बी है, दोनों में ई एन नंबर आप निकाल लेंगे और बोला जाएगा आपसे कि बताइए कौन स्टेबल है, कौन मोर स्टेबल है, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज समझ लीजिए, if E N number of central metal atom is equals to atomic number of next inert gas, next inert gas के एटॉमिक नंबर के जो भी सेंट्रल मेटल एटम का EAN नंबर इक्वल होगा, जैसे आपने कोई भी एक EAN नंबर निकाला, ठीक है, और वो EAN नंबर एटॉम जो इनर्ट गैस होती हैं, नोबल गैस, इनर्ट गैस के एटॉमिक नंबर के इक्वल हो गया, इनर्ट गैस के एटॉमिक नंबर के इक्वल हो गया, तो वो कंपाउंड मोर स्टेबल होगा, ठीक है। फिर से सुन लीजिए, आपने किसी भी कंपाउंड का EAN नंबर अभी अभी हमने सीखा है EAN नंबर कैसे निकाला जाता है, EAN नंबर निकाल लिया आपने, और जो EAN नंबर आया है, कुछ भी आ गया EAN नंबर, ठीक है, और वो EAN नंबर इनर्ट गैस जो होती हैं उनका एटॉमिक नंबर, उनके एटॉमिक नंबर के किसी भी एटॉमिक नंबर के अगर वो इक्वल हो गया तो वो क्या होगा, एक मोर स्टेबल कंपाउंड हो जाएगा, ठीक। ये जो रूल है, ये जो अभी अभी आपने रूल सुना है, ये रूल But above rule is always valid in case of carbonyl compound, यानी जो सी ओ के कंपाउंड होंगे इस टाइप वाले, उन्हीं पर ये वैलिड होगा, अदरवाइज ये वैलिड नहीं होगा, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर आपको एग्जाम्पल भी इसका एक बता देते हैं। एग्जाम्पल देखिए कौन मोर स्टेबल है, कुछ नहीं करिए, ई एन नंबर निकालिए। ई एन नंबर निकालना मैंने आपको सिखाया है, इसका ई एन नंबर कितना है थर्टी सिक्स, इसका ई एन नंबर कितना आएगा थर्टी फाइव, ठीक है, इसका थर्टी सिक्स थर्टी फाइव। अब देखिए एटॉमिक जो आपकी इनर्ट गैस का एटॉमिक नंबर होता है two ten eighteen thirty six fifty four eighty six, ठीक है, ये आपके एटॉमिक नंबर हैं। अब देखिए इन दोनों में कौन सा इक्वल है इनर्ट गैस के एटॉमिक नंबर के बराबर। देखिए thirty six thirty six atomic number ये इनर्ट गैस का एटॉमिक नंबर है, किसका है ये? आ, ये क्रिप्टन का, ठीक है, krypton is equals to thirty six होता है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर मोर स्टेबल। ये जो कंपाउंड है ये मोर स्टेबल है, ठीक है, आ गया, ओके। सो, आज हम लोगों ने कौन कौन से टॉपिक कवर किए? आज हम लोगों ने oxidation number देख लिया, हम लोगों ने coordination number निकालना सीख गए, और हम लोग इफेक्टिव एटॉमिक नंबर भी सीख गए। कौन स्टेबल है, कौन कम स्टेबल, कौन ज़्यादा स्टेबल, ये भी हम लोगों ने सीख लिया। तो अब आप इसको अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करिए, ठीक है। Thank you so much for watching the video end तक, और मुझे पूरी उम्मीद है कि अब आप लोग oxidation number, coordination number और इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालना पूरी तरीके से सीख चुके होंगे। कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिए, और या हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर के भी वहाँ पर भी हमें मैसेज कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, नोटिफिकेशन का बेल आइकन भी प्रेस करिए और लाइक बटन को भी जरूर दबाइए, इसको दबाना बिल्कुल भूलना मत, और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, ठीक है, और अपने दोस्तों को यार शेयर कर दो, ठीक है। सो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।